हेलो हे गाइस, आज है 17 ऑफ अप्रैल और संडे के Newspaper में क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है उसके बारे में चर्चा करेंगे। काफ़ी न्यूज़ है जो कि आज इंपॉर्टेंट है तो उसको डिस्कस करेंगे। And starting our session with a quote. तो इसमें क्या है, कहता है the mind is everything, what you think you become. के जो हमारा माइंड है वही सारा कुछ है, जो हम सोचते हैं वही बन जाते हैं। यहाँ पे ये जो कोट है वो बोल रही है। अगर मैं इसको ना और आगे बढ़ाऊँ तो अगर मैं बात करूँ सोशियोलॉजी के कुछ थिंकर्स की, तो माइंड के बारे में बहुत लोगों ने बहुत कुछ बोला हुआ है। जैसे हीगल ने बोला कि भाई mind can even move the mountains, मतलब जो दिमाग है हमारा माइंड है, माइंड बहुत कुछ कर सकता है। और अगर हमारी एग्जिस्टेंस भी है वो किस वजह से है, माइंड की वजह से है ना। अगर माइंड ही नहीं हमारा सोच रहा कि इस चीज़ की एग्जिस्टेंस है या इस चीज़ की एग्जिस्टेंस नहीं है, तो वो जो चीज़ है वो आगे बढ़ती हुई हमें नज़र आती है। तो ये जो कोट है आप यूज़ कर सकते हो, सोशियोलॉजी में भी यूज़ कर सकते हैं आप, सोसाइटी में भी यूज़ कर सकते हैं आप, ऐसे में भी यूज़ कर सकते हैं, है ना। तो इसमें एक चीज़ और कि अगर जो भी थॉट प्रोसेस हमारे माइंड के अंदर चलता है उसी तरह की जो चीज़ है वो हमें यहाँ पे दिखाई देती है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे बेसिकली बोली जा रही है, तो आपने इस चीज़ को याद रखना है। चलिए अगली न्यूज़ की तरफ हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि कुछ सीट्स पे बायपोल्स हुए थे, कौन जीता कौन हारा उसमें हमारा कुछ खास लेना देना नहीं है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे कि बायपोल्स होते क्यों हैं। पहली चीज़ तो let's say यहाँ पे ये जो बाबुल सुप्रियो, मतलब ये पहले बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते थे, बाद में इन्होंने दूसरी पार्टी को ज्वाइन किया और दूसरी पार्टी को ज्वाइन करके वहाँ पे दूसरी पार्टी को ज्वाइन करके हमें क्या पता चल रहा है कि वहाँ से जो उनकी सीट बीजेपी की थी वो उन्होंने क्या कर दी, लीव कर दी। मतलब he lefted he left the seat of him which was from the BJP party. तो उस जगह पे जो सीट खाली हो गई तो उस पे तो डेफिनेटली इलेक्शंस होने थे, तो वहां पे कौन से पोल्स होंगे, नंबर वन वहां पे होंगे बाईपोल्स। अगर किसी कैंडिडेट की डेथ होगी, अगर किसी इलेक्टेड कैंडिडेट की डेथ होगी, फिर भी वहां पे क्या होते हैं, बाईपोल्स। अगर किसी कोई कैंडिडेट दो सीट्स पे खड़ा हुआ था और दो सीट्स में दोनों की दोनों सीट्स जीत गया तो एक सीट उसको छोड़नी पड़ेगी, तो जो सीट छोड़ेगा उस पर भी क्या होंगे, बाईपोल्स, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ों को हम क्या बोलते हैं, ये कुछ सिचुएशंस हैं जिनमें बाईपोल्स होते हैं जो मैंने आपको बताया। या फिर अगर मैं बात करूं रिसेंट की कि कोई बंदा अगर एमपी है लोकसभा का और वो बंदा एमएलए की सीट जीत गया, ठीक है, फॉर एग्जांपल पंजाब में, और बाद में वो चीफ मिनिस्टर का वहाँ पे कैंडिडेट बन गया, तो वो उन्होंने क्या किया, एमपी लोकसभा की सीट को छोड़ दिया। अब ये एमपी लोकसभा की जो सीट है वहाँ पे क्या होंगे, इलेक्शंस होंगे, उन उन इलेक्शंस को हम क्या बोलेंगे, बाईपोल इलेक्शन, ठीक है जी। तो इसमें प्रोविजन कहाँ पे लिखी हुई है उसके बारे में हमारा एक क्वेश्चन बन सकता है। यहाँ पे जो इसके रिगार्डिंग प्रोविजन है वो है सेक्शन 33 क्लॉज 7, ये आपने याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
कि सेक्शन 33 जो क्लॉज 7 है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट का, वो परमिट करता है candidate to contest any election, चाहे वो पार्लियामेंटेरी है, स्टेट असेंबली है, बाइनियल काउंसिल है, बाई इलेक्शंस, ठीक है, फ्रॉम अप टू 2 कॉन्स्टिट्यूएंसीज। तो दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज वाला प्रोविजन जो मैंने आपको बताया है, अगर उसमें फिर वो बंदा दोनों की दोनों सीट जीतता है तो एक सीट को छोड़ना पड़ेगा, तो वहां पे क्या होंगी, बाई काउंसिल्स, बाई पोल्स जो हैं वो होंगी। ये प्रोविजन पहले नहीं थी, ये प्रोविजन डाली गई थी 1996 में। इससे पहले तो कोई भी बंदा, चाहे कोई भी बंदा जो था, अगर कोई वहाँ पे इलेक्शन लड़ना चाहता है, वो दो सीट्स नहीं, वो चार में, छः सीट्स पे, आठ सीट्स पे, इस तरह से भी अपने इलेक्शन को लड़ सकता था। तो ठीक है, तो आपने इस चीज़ को याद रखना है कि बाईपोल्स किस केस में होती हैं और क्या क्या उसका काम है। आगे चलते हैं, जो चाइल्ड लाइन 1098 में भी merged with the emergency helpline 112, ठीक है, जो चाइल्ड लाइन है 1098 उसको मर्ज करने की बात की जा रही है यहाँ पे। तो चाइल्ड लाइन 1098 है क्या? ये एक 24/7 emergency free phone outreach for children in distress एक इमरजेंसी लाइन है। ये वर्ल्ड की बिगेस्ट इमरजेंसी हेल्पलाइन है जो कि डेडिकेटेड है चिल्ड्रन को लेकर और considered as among the country's largest emergency response system with 50 lakh calls received annually, ठीक है जी। और इसमें एक और बात जो की जा रही थी कि मिनिस्ट्री ऑफ चाइल्ड और डेवलपमेंट है जो, उन्होंने ये भी बोला था इसका जो कंट्रोल है चाइल्ड लाइन का, ये दे दिया जाए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को, ताकि जो पुलिस पर्सोनल है या कोई और लोग हैं उसमें जो चीज़ें हैं वो बात कर पाए अच्छे वे से उनके साथ, ठीक है, और जो चीज़ों को सॉल्व कर पाए। यहाँ पे तीसरी जो न्यूज़ है, पंजाब ने अनाउंस कर दी 300 units of the free electricity. मतलब कुछ पॉपुलिस्ट मेजर्स रहते हैं हर एक गवर्नमेंट के, नॉट ओनली दिस गवर्नमेंट, हर एक गवर्नमेंट के कुछ पॉपुलिस्ट मेजर्स रहते हैं। उन पॉपुलिस्ट मेजर्स को देखते हुए इन्होंने जो 300 यूनिट है इलेक्ट्रिसिटी की वो फ्री कर दी। ये जो चीज़ है ये स्टार्ट होएगी मतलब from the in the state from the July 1। Number 1 यहाँ पे ये पॉइंट बताया जा रहा है। नंबर 2 यहाँ पे ये भी पॉइंट बताया गया है कि 2 महीने के लिए जो इनिशियली ये पीरियड रहेगा, ये 300 यूनिट नहीं, ये 600 यूनिट्स रहेंगी फ्री वाली, ठीक है जी। और इसमें एक चीज़ जो यहाँ पे बताई गई है कि सपोज 300 यूनिट्स तो फ्री हैं, लेकिन अगर 301 हो गई यूनिट्स तो सारे की सारी जो पेमेंट है वो जो, जो भी बिल है वो देना पड़ेगा। और जो पहले उन्होंने रिड्यूस की थी टैरिफ, जो पहले की गवर्नमेंट थी, वो टैरिफ में भी जो रेट है आ, मतलब पर यूनिट के वो इंक्रीज हो सकते हैं, ठीक है। तो ये जो चीज़ है आपने दिमाग में रखनी है। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे court comes to Aakar Patel aid yet again, ठीक है। तो इनके बारे में जो आकार पटेल है इनके बारे में तो हमें कुछ बहुत खास नहीं पता होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे एक जो चीज़ है जिसके बारे में हमें डेफिनेटली पता होना चाहिए वो है लुकआउट सर्कुलर। तो ये लुकआउट सर्कुलर है क्या, इसके बारे में हमें प्रॉपर एक जानकारी होनी चाहिए, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए, लुकआउट सर्कुलर और ब्लैक लिस्ट ये दोनों एक ही चीज़ है, एक ही चीज़ नहीं, मतलब दोनों इकट्ठी आती हैं। जब मैं ब्लैक लिस्ट की बात कर रहा हूँ, ये लिस्ट है लोगों की जो कि लुकआउट सर्कुलर जिनके लिए इशू किया जाता है। इसी वजह से मैंने आपको बोला कि जो ब्लैक लिस्ट और लुक लुक जो लुकआउट ये वाला सर्कुलर है वो सेम चीज़ रहती है, ठीक है जी। ये इंडियन सिटीजन्स के लिए भी और फॉरेनर्स के नाम भी इसमें हो सकते हैं। ये जो लिस्ट है इसको मेंटेन करता है हमारा, अगर हम बात करें तो यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, ठीक है जी। और इसका जो जब सपोज के किसी का नाम इसमें डाल दिया, ये लिस्ट बना दी, तो जितने भी डिप्लोमेटिक मिशंस पे जितने भी लोग गए हुए हैं, इमिग्रेशन जितने भी चेक पोस्ट है वहाँ पे भेज दिया जाएगा कि ताकि ये जो बंदा है वहाँ से निकल ना पाए। ये इसको रिव्यू किया जाता है टाइम टू टाइम, ठीक है, कि नेम जो है इंडिविजुअल के वो ऐड करने हैं डिलीट करने हैं, वो टाइम टू टाइम सारा बताया जाता है। <clears throat> और अगर हम एलओसी की बात करें, लुकआउट सर्कुलर, ये एक कोरेजी मेजर है used by investigation agencies and court कि जो बंदा है जो कि जिसने कोई क्राइम किया है वो खुद ब खुद आके अपने आप को सरेंडर कर दे, ठीक है, ना कि मतलब ये हो कि भी उनको पकड़ा जाए, ये किया जाए, तो who are awaiting trial to surrender, तो अपने आप सस्पेक्ट है जो वो सरेंडर कर दे, तो उस चीज़ के लिए लुकआउट सर्कुलर जारी किया जाता है। क्योंकि जब उसको बाहर नहीं जाया जाएगा, कहीं पे और नहीं जाया जाएगा, तो ये चीज़ यही हो सकता है फिर कि वो सरेंडर करने की कोशिश करेगा, ठीक है जी। सेकेंड नंबर पेज पे कुछ खास नहीं आया हुआ, थर्ड नंबर पेज पे भी कुछ खास नहीं है। फोर्थ नंबर पेज पे अगर मैं बात करूं, फिफ्थ जो है पेज, कि green project will add life to Rajasthan park. Extremely important news है ये, क्योंकि अगर हम बात करें कि यूपीएससी इसके बारे में ऑलरेडी क्वेश्चन भी पूछ चुका है, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए हमें, ठीक है। तो इसमें क्या है कि एक ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट है जो कि फंड करेगा एफएओ। आपने बताना है कमेंट सेक्शन में एफएओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। और ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी जो कि एक तरह का लाइफलाइन का काम करेगी किस में, डेजर्ट नेशनल पार्क में, जो कि एक जो कि कहाँ पे है, वेस्टर्न राजस्थान में। आप देख सकते हो 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, with the conservation of critical biodiversity and forest landscape. अब इसके बारे में और डिटेल में देखते हैं कि जो डेजर्ट नेशनल पार्क है, अगर हम उसकी बात करें तो वो नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में लोकेटेड है, जो थार डेजर्ट आपको पता ही है, और ये एक काइंड ऑफ इकोसिस्टम है जो कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आ जाता है। ये जो डेजर्ट्स की, मतलब ये जो डेजर्ट है इसकी जो ईस्टर्न बाउंड्री है वहाँ पे आपको अरावली हिल्स देखेंगी, और जो वेस्टर्न बाउंड्री है वहाँ पे फर्टाइल इंडस प्लेन्स है, ठीक है। तो ये जो डेजर्ट नेशनल पार्क है इसका जो टोटल एरिया है वो three one six two kilometre square square kilometre है, ठीक है। और ये जो चीज़ आती है ये जैसलमेर में आ जाता है एंड द रिमेनिंग ये जो मतलब कुछ एरिया जैसलमेर में और कुछ एरिया राजस्थान के बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में आता है, ठीक है। यहाँ पे आपने याद रखना है ये चीज़ को। इस एरिया में बहुत ही ज़्यादा लो रेनफॉल होती है और ये एक्सट्रीमली हॉट और एरिड रीजन है। इसको हम एनालिसिस भी करेंगे इन चीज़ों को जो मैं बोल रहा हूँ, पहले सुन लीजिएगा। ये जो मेजॉरिटी है, मतलब majority of the Thar's arid region है, वहाँ पे जो वेजिटेशन है वो थॉर्न फॉरेस्ट है, मतलब कांटे वाली फॉरेस्ट है। और लोकल कम्युनिटी जो कि बिश्नोईज वहाँ पे रहती हैं, ठीक है, वो जो बिश्नोई ट्राइब या फिर जो लोग हैं वहाँ पे वो एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए जाने जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट लोग हैं वहाँ पे जिन्होंने वहाँ का इकोसिस्टम मेंटेन करके रखा हुआ है, जो कि एनिमल्स को वहाँ पे प्रोटेक्ट करते हैं बहुत हाई लेवल से, चाहे वो कोई डियर है, चाहे वो कोई भी वहाँ पे जो भी डेजर्ट नेशनल पार्क में पाया जा रहा है। <clears throat> तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि स्पार्स वेजिटेशन है, तो अगर ये चीज़ वहाँ पे वेजिटेशन आएगी तो मे बी यहाँ पे लाइफ हो सकती है। अब इसको रिलेट करेंगे। ये जो डेजर्ट नेशनल पार्क है, मैंने आपको बोला कि इस रीजन में, थार डेजर्ट के डेजर्ट नेशनल पार्क रीजन में जो रेनफॉल है वो बहुत ही कम होती है और हॉट एंड एरिड रीजन है। यहाँ पे आपने ये हमने देखा जो रेनफॉल है वो क्या होती है, लो रेनफॉल होती है। और इन करेक्टरिस्टिक्स को देखते हुए, इन करेक्टरिस्टिक्स को देखते हुए अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक जो बर्ड वो मिलता है उसका नाम है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये इंडियाज मतलब एक वन सा कैंडिडेट था for the India's national bird, is now is now on the verge of extinction, ये खत्म होने के आसार में है। इसका जो अगर हम बात करें आईयूसीएन रेड लिस्ट में ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है, appendix one of the CITES में है। और उसके बाद में इनको के कुछ प्रोग्राम्स चलाए गए हैं जिसमें रिकवरी करने की कोशिश की जा रही है। हम बात करें तो ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये फाउंड होता है in the eleven states of states of the western India, throughout western India, और पाकिस्तान के भी कुछ पार्ट्स में मिलता है। लेकिन इसकी जो पॉपुलेशन है वो मेजर आपको राजस्थान में देखने को मिलेगी और वहाँ पे बहुत कम आजकल की डेट में हो चुकी है। अगर मैं करंट रेंज की इसकी बात करूँ तो ये रिस्ट्रिक्टेड रह चुका है to the Rajasthan where it is a state bird and Gujarat. Maharashtra, Karnataka, Andhra Pradesh में बहुत कम है। ये important habitat for the great Indian bustard is the Rajasthan desert national park. इसको अगर हम रिलेट करें यहाँ पे कि जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है वहाँ पे अगर वो रह रहा है तो आपने याद रखना है कि ये जो इरिगेटेड लैंड है या इरिगेटेड रीजन्स है वो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बर्ड को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। दैट्स वाई यहाँ पे low rainfall, hot and arid जो रीजन है वो इस चीज़ को आगे प्रमोट करता है ये बर्ड को। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो क्या है, Russian frigate delivery on time, ठीक है। हमने कल भी एस फोर हंड्रेड के बारे में पढ़ा था, आज भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे इसके बारे में।
कि जो एस फोर हंड्रेड मिसाइल है, यहाँ पे हम इसको चर्चा करते हैं। ये सरफेस टू एयर मिसाइल है number one. Surface to air missile होने के बाद में अगर मैं नंबर टू की बात करूं तो ये एक मोबाइल मिसाइल है। मोबाइल मिसाइल का मतलब कहीं पे भी आप इसको लेके जा सकते हो बड़ा ईजिली और कहीं से भी लॉन्च कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया एक मिसाइल है। ये मेनली किस चीज़ के लिए? डिफेंस सिस्टम के लिए। डिफेंस सिस्टम, डिफेंस सिस्टम का मतलब कि कोई भी चीज़ अगर ऊपर से किसी ने, चाहे वो अनमैन्ड एरियल व्हीकल है, चाहे वो ड्रोन है, कोई भी चीज़ ऊपर से अगर हमारी कंट्री पे अटैक कर रही है तो ये उसके तरफ जाके उसको वहीं पे ब्लास्ट करने की क्षमता रखती है और थर्टी किलोमीटर ऊपर उसको ब्लास्ट कर सकती है। और इसको रेंज, इसकी अगर मैं बात करूं तो रेंज अगर यहाँ पे दी हुई है तो इसका रेंज है कि कुछ फोर हंड्रेड किलोमीटर की रेंज है और ऑल्टीट्यूड थर्टी किलोमीटर और हंड्रेड एयर बॉर्न जो टारगेट है उसको ट्रैक करेगा और इंगेज हो सकता है। सिक्स, आपने देखा होगा कि कई बार यहाँ पे सिक्स जो चीज़ है उसको साइमल्टेनियसली अटैक कर सकता है। तो this is about the S four hundred missile जो कि हम कहाँ से ले रहे हैं, रशिया से ले रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने याद रखना इसके बारे में। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। आज के Newspaper में जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो है यूएपीए को लेकर। ठीक है जी, इसका मतलब होता है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट और <clears throat> UAPA slapped on temple attack accused. ठीक है, जो एंटी टेरर स्क्वाड है उत्तर प्रदेश पुलिस, उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया और जो अक्यूज था अहमद मुर्तज़ा अब्बासी, उसको कोर्ट में भेजा गया और उस पर जो यूएपीए के चार्जेस इन्वोक किए गए हैं। इसके बारे में अभी हम बात करेंगे। ये about unlawful activities act pass in 1967, इसका एम क्या था? प्रिवेंट करना अनलॉफुल एक्टिविटीज एसोसिएशंस को। ये एक्ट असाइंस एब्सोल्यूट पावर किसको? सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट को, जिसमें जो सेंटर जो है वो डीम्स कोई भी एक्टिविटी को an unlawful by the official gazette and declare it so. इसमें जो चीज़ मिलती है वो क्या है? डेथ पेनल्टी और लाइफ इंप्रिजनमेंट, इसकी हाईएस्ट जो पनिशमेंट्स हैं। यूएपीए की अगर हम बात करें तो ये इंडियन और फॉरेन नेशनल दोनों के लिए हो सकता है। ठीक है, और चाहे वो क्राइम इंडियन बंदे ने चाहे वो अपनी धरती पे किया हो, यहाँ पे इंडिया में, चाहे वो बाहर किया हो, और फॉरेनर्स भी सेम कि चाहे बाहर किया चाहे वो इंडिया में किया, तो उसको हम यूएपीए में डाल सकते हैं। जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है उसको जो चार्जशीट है वो maximum 180 days after the arrest declare देनी होती है। ठीक है, और इसमें कुछ अमेंडमेंट किए गए 2019 में, जिसमें उन्होंने बोला गया कि जो डायरेक्टर जनरल ऑफ नेशनल हमारा इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उनको एम्पावर कर दिया गया कि वो अब मतलब एक होता ना कि वो सीजर कर सकती है या फिर जो भी प्रॉपर्टी है किसी भी बंदे की जिसने ख़राब किया काम, उसको पकड़ सकती है, उसको ले सकती है। और पहले क्या होता था, कोर्ट में जाना पड़ता था, अगर कोर्ट बोलती थी फिर ही प्रॉपर्टी ले सकते थे। लेकिन आज की डेट में जो एनआईए के पास पावर ये दे दी गई है 2019 के अमेंडमेंट के बाद में।
सेकंड पॉइंट अगर हम यहाँ पे बात करें तो जो एक्ट है ये एम्पावर करता है ऑफिसर्स को एनआईए के, जिसमें अगर हम बात करते हैं वो रैंक ऑफ इंस्पेक्टर और अबव, ठीक है, कि वो इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं cases of terrorism in addition to those conducted by the DSP और दी एसीपी और above rank officer in the state. ये चीज़ है जो वो आपने अच्छे वे से याद रखनी है। यहाँ पे उन्होंने एक चीज़ और जो इंपॉर्टेंट दी है, पहले क्या होता था, पहले सिर्फ और सिर्फ कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसको ही हम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करते थे, लेकिन आज की डेट में हम इंडिविजुअल को भी as a terrorist organisation declare करते हुए दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, जो आज के Newspaper में नेक्स्ट न्यूज़ है जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पे, centre extends tenure of green permit, extremely important news, ठीक है जी, मस्ट रिमेंबर वाली चीज़ है और ये आपने याद रखनी है। आप इस तरह की चीज़ों को अगर आपको कई बार लगता है कि यार ये प्रीलिम्स में कहाँ पे लिखूंगा, लेकिन आपने यहाँ पे मेंशन कर लेना है जी एस थ्री, ठीक है। और अगर कुछ एक्ट की बात भी यहाँ पे की जा रही है तो जी एस टू, ठीक है जी। ये हो गया इन्वायरमेंट वाला सेक्शन, ये हो गया मेरा कॉन्स्टिट्यूशनल सेक्शन। तो आपने इन चीज़ों को कोट करना है कहाँ पे, मेंस में, ठीक है। और मेंस हर एक पेपर में अभी जरूरी हो चुका है। यहाँ पे अगर हम बात करें कि एक्सटेंड कर दिया टेन्योर ऑफ ग्रीन परमिट, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है इससे पहले क्या होता था, कोई भी प्रोजेक्ट लगाने से पहले कुछ इन्वायरमेंट क्लियरेंस लेनी लेनी पड़ती थी, चाहे वो कोई नया प्रोजेक्ट था चाहे कोई एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट था जिसकी जो चीज़ है वो ड्यू हो रही थी। लेकिन सरकार ने रिसेंटली क्या किया था कि जो हम यहाँ पे बात करें इन्वायरमेंट क्लियरेंस की for the river valley project, ठीक है, नंबर वन। नंबर टू अगर हम बात करें न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट, ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने बोला था कि भी ये जो इन्वायरमेंटल क्लियरेंसेज हैं वो कुछ खास लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे देखिएगा EC for river valley project will now have a thirteen year validity, तेरह साल तक कुछ करने की जरूरत नहीं है। न्यूक्लियर वाले को दे दी पंद्रह साल की वैलिडिटी, ठीक है। और ये जो प्रोजेक्ट और एक्टिविटीज है other than mining and river valley projects will have their EC valid for the ten years. तो ये जो ईसी वाला एक प्रोसेस था जहां जहां पे पब्लिक हेयरिंग्स भी की जाती थी कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, अगर हम प्रोजेक्ट लगाएंगे इन्वायरमेंट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही, लेकिन आज की डेट में वो को क्या कर दिया हमने, वो एक प्रोसेस को हमने रोक दिया गया। माइनिंग लीजेज की अगर मैं बात करूं तो वो ग्रांट की जा रही है फॉर दी फिफ्टी ईयर्स और इन्वायरमेंट क्लियरेंस उसके लिए रहेगा थर्टी ईयर्स। तो डेवलपमेंट ठीक है होनी चाहिए अगर हम बात करें तो हमारे जुडिशरी ने भी ये बोला है डेवलपमेंट के साथ में इन्वायरमेंटल कंसर्न को भी हमने साथ में लेके चलना है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और बैलेंस वे में हमें अपना जो चीज़ है उसको आगे बढ़ाना है, यहाँ पे ये चीज़ को बोला जा रहा है। अगली न्यूज़ की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट है, यहाँ पे आपने याद रखना है जो टूरिस्ट है वो मज़े ले रहे हैं राफ्टिंग के, रिवर राफ्टिंग के। और ये रिवर कहाँ पे, लिदर लीडर रिवर है और ये पहलगाम इन जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। तो आपने सिर्फ इतना यहाँ पे याद रखना है कि ये रिवर का नाम और ये है कहाँ पे, कई बार इसी से जो क्वेश्चन है वो हमें दिखाई देना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ अगर हम बढ़ें तो रशिया ने बैन कर दी entry to the British PM, ठीक है। क्यों, उसका रीजन क्या है? मॉस्को ने ये बोला सैटरडे को कि भाई it was banning entry to prime minister Boris Johnson and several other UK top officials. जब ये पता लग रहा है कि जो लंदन है वो आ, मतलब जो मिलिट्री ऑपरेशंस है यूक्रेन में वो ज़्यादातर कर रहा है और वो जो क्राइसिस है उसको एग्रीवेट कर रहा है जो यूके है, ये बोला जा रहा है, क्योंकि जितने भी लिथल वेपन्स हैं वो यूके सप्लाई कर रहा है यूक्रेन को इस टाइम पे। तो ये जो चीज़ है वो रशिया बोल रहा है कि हम नहीं रुकने वाले, ठीक है जी, और अगर लंदन या फिर यूके के कोई लोग आ रहे हैं तो उनको बैन करने की बात की जा रही है यहाँ पे। चलिए, ये तो थी कुछ थोड़ी छोटी सी न्यूज़ के छोटी सी अपडेट। आगे चलते हैं। Fuel ship sinks off Tunisia threatens marine life. ये मैरीन लाइफ को थ्रेट कर रहा है वो तो चलो बात की बात है, लेकिन हमार हमें ये पता होना चाहिए पहली चीज़ कि ट्यूनीशिया की लोकेशन कहाँ पे है, ट्यूनीशिया एग्जैक्टली है कहाँ पे, ये चीज़ हमें पता होनी चाहिए। यहाँ पे देखिएगा, अगर हम ट्यूनीशिया की बात करें, यहाँ पे आपको इंडिया दिख रहा होगा, और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो ये नदरन अफ्रीका में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। नदरन अफ्रीका में आप यहाँ पे देख रहे होगे कि नदरन अफ्रीका के कॉन्टिनेंट में हमें ये देखने को मिल रहा है। और ट्यूनीशिया को आपने याद रखना है, इसकी जो बाउंड्री है वो लीबिया के साथ में लगती है, और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इसकी जो बाउंड्री है वो अल्जीरिया के साथ में लगती है। तो आपने सिर्फ पहले तो ये याद रखना है कि officially the Republic of Tunisia is the northern most country in Africa, it is a part of the Maghreb region of North Africa, is bordered by Algeria, यहाँ पे मैंने जैसे आपको बताया, एंड यहाँ पे मैंने आपको बताया अल्जीरिया के साथ में लीबिया। ऊपर वाली चीज़ पे अगर आप देखोगे इसकी जो बाउंड्री है वो मेडिटेरेनियन सी के साथ में लगती है। Extremely important the location of Tunisia, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को आपने प्रॉपर वे में। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं, और नेक्स्ट न्यूज़ है जो आज की हमने डिस्कस करनी है, it is about के <clears throat> यहाँ पे अगली न्यूज़ आती है कि जो इन्फ्लेशन है वो रूरल इंडिया में क्यों इंक्रीज हो रही है। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि यहाँ पे पहले पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि ज़्यादातर अगर हम इन्फ्लेशन देखते थे वो अर्बन एरिया में इंक्रीज होती हमें दिखाई देती थी, लेकिन कुछ टाइम से हमें ये पता चल रहा है कुछ महीनों से कि जो इन्फ्लेशन है as a comparison to urban area, ये जो इन्फ्लेशन है वो हमें इंक्रीज होती दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं, urban inflation has usually trended to a higher than rural inflation, जैसे मैंने बात की, average of about 0.8% points through the most of the 2021। But अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, अगर हम यहाँ पे देखते हैं मार्च के महीने में, this point in March the gap between the two, rural और अर्बन में, अर्बन इन्फ्लेशन कहाँ पे स्टैंड कर रही थी, वो कर रही थी कुछ 6.12% और रूरल एरियाज में 7.66%। ये एक बात है कि किस वे से वहाँ पे ज़्यादा इन्फ्लेशन हो रही है as comparison to urban areas. चलिए कोई बात नहीं, इसको समझने की कोशिश करते हैं।
हायर इन्फ्लेशन किस तरह से? पहली चीज़ तो pronounced in the rural India food inflation बहुत ज़्यादा हो चुकी है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो higher inflation in the food, जैसे कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में हमें दिख रही है, चाहे वो फ्यूल है, चाहे वो लाइट है, चाहे वो क्लोथिंग है, इसकी वजह से रूरल के जो प्राइजेज है इन्फ्लेशन के वो इंक्रीज होते दिखाई दे रहे हैं। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कि फ्यूल के प्राइजेज हो गए और higher in the rural area due to connectivity issues भी हो सकते हैं, तो that's why the inflation is high in the rural area as comparison to urban areas. And moreover अगर हम बात करते हैं, rural inflation was 1.4% in January, 3.7 in Feb and a whopping 10.6% in the March. ये कुछ सेक्शंस अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक और भी चीज़ जो लिखी हुई है कि वेजिटेबल्स के जो प्राइस है वो रूरल एरिया में बढ़ा, बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, ना कि अर्बन एरिया में। अर्बन एरिया में जो बढ़ रहे हैं बढ़ रहे हैं, लेकिन रूरल एरिया में उससे भी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और इसका इंपैक्ट किस पे होएगा? It will affect the poor, है ना, the most in general. Obviously जब भी प्राइस राइज होता है तो पुअर को बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, and the most importantly middle class. तो इन दोनों को बहुत बड़ा इफेक्ट होने वाला है, ठीक है। और मोर ओवर अगर हम बात करें, ये जो फूड प्राइसेस है, जो फ्रूट फूड प्राइसेस के रिस्क हैं, have risen due to the Russia Ukraine conflict. Higher prices for so for farm sector input could further feed into the food inflation. ये कुछ पॉइंट्स थे जो कि रूरल इंडिया की इन्फ्लेशन के बारे में थे। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है कि इंडिया वाले ये चाहते हैं अभी जो हमारे, अगर हम बात करें Piyush Goyal, ministry of commerce and industry वाले बंदा, तो उन्होंने मिनिस्टर साहब ने ये बोला, यूनियन मिनिस्टर ने, कि हमें जो वीट के एक्सपोर्ट है उसको बूस्ट करना है, ठीक है। उसका रीज़न क्या है उसके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, रशिया इन्वेजन ऑफ यूक्रेन ने ये अपॉर्चुनिटी है जो वो इंडिया के लिए ला के रख दी है। पहली चीज़ तो रशिया ने अटैक कर दिया, रशिया बहुत बड़ा सप्लायर था वीट का, यूक्रेन बहुत बड़ा सप्लायर था, उस पर भी अटैक हो चुका है। नंबर थ्री अगर मैं बात करूं तो यूएसए ने सैंक्शंस लगा दिए हैं इस आ, मतलब इसके नज़दीक जो कंट्रीज है, तो ब्लैक सी से ट्रेड का आना या वीट का आना बड़ा मुश्किल हो चुका है सैंक्शंस की वजह से। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो Russia is the market market leader for the wheat export, Ukraine is also major producer. India expect कर रहा है कि प्रोड्यूस करे 112 million tons of wheat in the current crop year, ठीक है। और जो गवर्नमेंट है उसको कितना चाहिए सेल्फ, अगर मैं फूड सिक्योरिटी की बात करूं, only 24 to 26 million tons a year ये फूड सिक्योरिटी के लिए मुझे चाहिए, लेकिन मैं प्रोड्यूस कर रहा हूँ 112 मिलियन। तो मैं बड़े अच्छे वे से अपनी कंट्री को बिना किसी प्राइस राइज के बाहर वाली कंट्री में जो जो वीट है उसको क्या कर सकता हूँ, एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। और <clears throat> more countries are turning to India because of competitive price, acceptable quality, availability of surplus wheat and geopolitical reasons. तो जो एक्सपोर्ट है, ठीक है, वो हमारा इंक्रीज होता हमें दिखाई देगा। तो यहाँ पे हमारी न्यू मार्केट कौन सी है, यहाँ पे अगर हम बात करें इजिप्ट हो गया, जॉर्डन हो गया, countries in East Africa are also likely to source the food grain from the India.
What norms are buyer countries usually using to approve Indian wheat. वो कहते हैं यार कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप भेजो, बट वो जो India insist on the competition of the pest risk analysis to provide market access. तो ये जो एक चीज़ बोली गई है, अदरवाइज वो इसमें आने के लिए तैयार है। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ेंगे हम। नेक्स्ट न्यूज़ जो हमने डिस्कस करनी है वो आज की इतनी थी, ठीक है जी। कल के Newspaper को देखने के लिए, अच्छी अच्छी न्यूज़ को सुनने के लिए, एडिटोरियल देखिए आज की Newspaper में नहीं आते, जो भी इंपॉर्टेंट था हमने डिस्कस किया। तो अगली Newspaper के लिए आप हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और ये वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं।